कि नमस्कार मैं गुप 305 डीजीपी बिहार बिहार में लॉकडाउन के चौथे चरण में बहुत लोगों को कंफ्यूजन है क्या है क्या नहीं है मैं बता देता हूं कहां छूट है कहां कडाई कहां कहां है करफुवाई यह सब को जानना चाहिए कि लॉकडाउन के चौथे चरण में भी आम आदमी को उसी संयम और अंसासन में रहना है जैसे आप पहले से रहते आए हैं पहले के सारे आपके नियम मालूम हैं वो सब नियम वैसे ही रहेंगे कि चार्चका में नहीं चलना है मोटर साइकल पदो कि दूकान डाइक क्लिनिंग के दूकान फर्निचर के दूकान बरतन के दूकान सैकिल के दूकान स्पोर्ट से दूकान उसी तरह से किताबों की दूकान चस्मा को दूकान स्टेशनी की दूकान एक्ट्रॉनिस दूकान एलेक्ट्रिक की दूकान रसंग की दूकान बहुत द कि दुकान में जाना है पतना सीटी का आदमी आसयाना में मार्केटिंग करने नहीं जाएगा आदमी कंकड़वा की दुकान में नहीं जाएगा लेकिन दुकानों को यार रखिए केवल 11 वजे से 4 वजे तक ही जाना है आपको और सोसल डिस्टिंसिंग का पालंग करते हुए से 4 वजे तक लेकिन बड़े बड़े जो Something complex मॉल से वह नहीं खुलरहें Center नहीं जीम्स नहीं खुल रहे हैं, स्विविंपूल नहीं खुलना है, इंटर्टेन्मेंट पार्क नहीं खुलना है, किसे परकार के सेक्शनिक संस्थान, धार्मिक संस्थान, यह सब नहीं खुलने हैं, किसी तरह का धार्मिक राजनेतिक, सामाजिक, सांस्कृति, या किसी तरह का क कोई काजिक्रम सामुई का नहीं होगा मंदिरों में पब्ली के लिए नहीं खुलेगे मस्जिदें पब्ली के लिए नहीं खुलेगी तवारिक की नमाज भी अपने घर में अदा करनी होगी मेरे भाई दुख का विसे हैं लेकिन सच यही है कि कोई भी सामुहित इबादत का खारिक्रम नहीं होगा नहीं मंदिर नहीं मस्जिद में इसी तरह से परिवहन का बारे में आटो चलेगा नहीं रिक्षा चलेगा कि नहीं इसके बारे में बस चलेगे इतने बहुत लोग कन्फूजन है पर अदर साधेस नि के लिए उपयोग कर सकते हैं टेक्सी में दोसे अधिकारी नहीं बैठेंगे बाकी विस्त्री तादेश निकलने वाला है उसके आप पर पिछा कर लें और ऑफिस सारे खुल गया है सरकारी भी प्राइबेट भी लेक्षी सरकारी दफ्तर में डिप्री से उपर के सारे अधिका आएंगे वह भी रोटेशन पर इस बात को ज्यानतनास अभी प्रखंड मुख्याले को रेट जोन मनाया गया है तो रेट जोन में कोई दुगार नहीं खुलेगी जी अधिक प्रखंड में तो कोई एक्टिविटी जैसे पहले नहीं होती थी वैसे अभी भी नहीं होगी तो सम्मिला जुला करके ये बात समझने कि अभी भी राजी के अंदर खुली छूट नहीं है कि आप कहीं से कहीं जाएं और एक जिले से दुसरे जिले के अंदर जाने की इजाजत ही नहीं है बीना पास के बीना सरकार के परमिशन सरकार में जिला दिकाज के परमिशन के आप नहीं जा सकते नेजी वहां का उप्योंगी नहीं कर सकते अपने मन से तो पूरी तरह से लॉक डाउन उसी तरह से बस इतनी सिबाद कि 11-4 बे तक कुछ दुकाने पुल सकते हैं के वर सरकारी जो इस लॉक डाउन में काम करते हैं वो या आपातकालिन इमर्जनसी एसेंसेल सर्विसेस समद्दित लोग वही जा सकते हैं बाकि आम आदमी के लिए साथ बे साम से सुबर साथ बे तक कर्फू है तो लॉक डाउन के चौपे चरुन का सार यही है झाल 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 झाल